हे ड्रीम आर्मी, क्या हाल है तुम सब लोगों के? मैं तुम सबका host dream boy back again with new video. तो आज की इस वाली वीडियो के अंदर मैं तुम सब लोग को बताने वाला हूँ Granny Chapter 2 की रियल Horror story. तो गाइस वीडियो तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है, वीडियो को पूरा देखना गाइस। अगर तुम चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब करो, साथ में बेल का आइकन भी दबा देना और फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो। एम करते हैं फाइव थाउजेंड लाइक्स का। येस गाइस, तुम लोग करवा दोगे, तुम अपने ही भाई लोगों, फटाफट से लाइक ठोक दो। वीडियो यार पूरी देखना तभी समझ में आएगा। और वीडियो के बीच में मैंने तुम्हें शाउट आउट भी दिया है, तो वीडियो को यार पूरा देखना। और तुम्हें शाउट आउट कैसे मिलेगा मेरी वीडियो के अंदर मैंने ये भी बताया उसी टाइम। तो गाइस चलो यार without wasting any time video को शुरू करते हैं। तो गाइस Story स्टार्ट होती है Granny Chapter 1 की तरफ से। अगर तुम्हें पता है Granny Chapter 1 के अंदर एक टेडी था जो कि अभी मेरे हाथ में है। इस टेडी को हम जब भी उठाते हैं ग्रैनी एकदम आग बबूला हो जाती है। तो जैसे हम इसको बेड में डालते हैं तो यहाँ से स्लेंड्रिना की आत्मा जो होती है वो यहाँ से रिलीज़ हो जाती है। और जैसे ही स्लेंड्रिना की आत्मा रिलीज़ होती है यहाँ पे कुछ साउंड बजता है, एकदम इमोशनल सा साउंड जो बहुत ही अच्छा लगता है मेरे को खुद को भी और तुम लोग को भी लगता होगा। बट गाइस सीन यहाँ पे ये बैठता है कि स्लेंड्रिना जो होती है वो दिल की भले ही साफ़ हो बट उसका दिमाग एकदम अजीब होता है जो कि पूरा ब्लैक मैजिक से भरा होता है। तो वो सोचती है कि ग्रैनी का जो घर है ये एक टाइप से मेरा ही घर है और वो इस पर कब्ज़ा जमाने की सोचती है। रुको भाई लोग, स्लेंड्रिना तो कर लेगी ग्रैनी के घर पे कब्जा, बट तुम मेरे Instagram पे पहले आके कब्जा कर लो। तो यह है मेरा Instagram यूजर पेज, यहाँ पे आके तुम मेरे को फॉलो भी कर सकते हो और यहाँ मैं तुम्हारे मैसेज का रिप्लाई भी करता हूँ। तो ठीक है गाइस, तुम लोग वहाँ पे आके मेरे को फॉलो भी कर सकते हो। फेस रिवील का सीन तुम कहते हो, बहुत सारी फोटोज़ हैं उधर मेरी, बट फेस फिर भी रिवील नहीं है, बट तुम देख के चेकआउट जरूर कर सकते हो। तो जो उसकी स्पिरिट होती है, जो उसकी मतलब आत्मा होती है, वो एकदम रिलीज़ होके ग्रैनी के पास आ जाती है। और ग्रैनी तुम्हें पता ही है कितनी पावरफुल होती है, बट स्लेंड्रिना पहले काला जादू करती थी, मतलब ब्लैक मैजिक्स के अंदर उसका बहुत ही ज़्यादा विश्वास था, वो करती भी थी। सो इस वजह से उसकी जो आत्मा थी मरने के बाद भी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल थी, इवन ग्रैनी से भी ज़्यादा पावरफुल थी। तो ग्रैनी ये सब देख के बहुत ही ज़्यादा डरने लग गई थी स्लेंड्रिना से, और ग्रैनी ने सोचा कि अब टाइम आ चुका है घर छोड़ने का। बट ग्रैनी अभी छोड़ नहीं सकती थी क्योंकि अभी हम थे, हम मतलब वो प्लेयर था जो हमेशा पिटता रहता है ग्रैनी से, वो अभी था और डे फाइव चल रहा था। तो ग्रैनी ने सोचा कि इस बंदे को फटाफट से ढूंढो, इसको मारो और बस इस घर से निकलो। तो ग्रैनी क्या करती है, ग्रैनी हमें ढूंढने लग जाती है और हमारा भी डे फाइव होता है जैसे तुम सब लोगों को पता है। बट एट the last हम लोग स्केप कर जाते हैं और इस घर से भाग जाते हैं। तो ग्रैनी सोचती है कि अरे यार वो बंदा तो भाग गया, अब मैं क्या करूं, इवन मेरी तो बेइज्जती हो गई, ग्रैनी की बेइज्जती हो गई कि उसके आगे से बंदा भाग के चला जाता है, वो भी डे फाइव पे। बट यहाँ ग्रैनी को एक फ़ायदा हुआ। इवन तुम्हें एक सच बात बताऊँ तो ग्रैनी से कोई भी लॉक नहीं खुलता है, मतलब जो गेट वगैरह होते हैं उस पर लॉक लगे होते हैं और उन सबको खोलना पड़ता है, वो सब ग्रैनी नहीं खोल पाती थी क्योंकि उसके की के लिए हमें की चाहिए होती थी और हमें नीचे झुकना पड़ता था, कहीं केव वेव में जाना पड़ता था, नीचे नीचे रास्ते टनल से।
वो नहीं कर पाती थी ग्रैनी, क्योंकि उसके घुटने मुड़ते ही नहीं थे। ऐसे बहुत फनी है बट है एकदम सही बात है। और जैसे ही हम लोग स्केप करते हैं, हम अगर कार से स्केप करके भागते हैं तो उधर से जो वो होता है शटर वो खुल जाता है, और डोर से स्केप करके भागते हैं तो गेट खुल जाता है। तो ग्रैनी का ये फ़ायदा था, ग्रैनी डोर से हमने डोर स्केप किया था तो हम एकदम बाहर आ जाते हैं और ग्रैनी को दिखता है गेट खुला हुआ है तो ग्रैनी भी आ जाती है बाहर। ग्रैनी इस चीज़ पर बहुत खुश होती है कि यार अच्छी बात है, मेरे लिए बंदा एक काम कर गया। और ग्रैनी को हमारे फुट स्टेप दिख जाते हैं। येस गाइज, हमारे फुट स्टेप जैसे ही दिख जाते हैं तो ग्रैनी फुट स्टेप का पीछा करने लगती है और हमारे पीछे पीछे आ जाती है। बट अब जब हम चल रहे होते हैं, हम प्लेयर जब बंदा चल रहा होता है तो उसके सामने घर आता है और उस टाइम दिन हो रहा होता है, तो उसे लगता है घर एकदम ठीक है, इसके अंदर रुक सकते हैं, क्योंकि उसके उसको पता था इधर बहुत ही ज़्यादा मतलब डरावनी चीज़ें होती हैं बट दिन के अंदर नहीं होता। और वो घर ग्रैंडपा का होता है और वो जैसे ही घर के अंदर घुसता है वहाँ उसे एकदम सब कुछ ठीक ठीक दिखता है, क्योंकि ग्रैनी का घर बहुत पुराना था और उसके अंदर ब्लड वगैरह भी पड़ा होता है, इसलिए वो डर गया था जब ग्रैनी के घर में आया था। बट ग्रैंडपा के घर में आते ही उसको सब कुछ साफ दिखा, एकदम सब कुछ सही दिखा, तो उसे लगा कि हाँ मैं बहुत ही सही जगह आया हूँ। और ग्रैंडपा भी सो रहा होता है हमेशा की तरह, जैसे वो सोता रहता है वैसे ही सो रहा होता है। तो वो सोचता है कि ग्रैंडपा एक सही बंदा है, क्योंकि ग्रैंडपा दिखने में डरावना बिल्कुल भी नहीं लगता। तो वो ग्रैंडपा को उठाता है, बट ग्रैंडपा जैसे उसे देखता है वो अपनी छड़ी उठा के उसके टाट पे मार देता है। हाँ बिल्कुल सही बात है, टाट पे मार देता है और हम फिर से बेहोश, हमारे साथ वही सीन। और फिर वो सोचता है कि इस बंदे का मैं क्या करूं, वो हमें बेसमेंट में ले जाता है और एक कमरे में बंद कर देता है। फिर उसी के कुछ मिनट बाद उसकी डोर बेल बजती है। डोर बेल जैसे ही बजती है वो गेट खोलता है और सामने खड़ी होती है ग्रैनी, ग्रैंडपा के घर के आगे ग्रैनी। फिर ग्रैनी देख के एकदम से हैरान हो जाती है कि यार ग्रैंडपा इधर क्या कर रहा है, क्योंकि ग्रैंडपा की भी डेथ हो गई थी पहले और ग्रैंडपा अब ऐसे कैसे जिंदा है। तो ग्रैनी उससे बात बात करती है कि मुझे इस घर में रहना है, उस घर में स्लेंड्रिना आ चुकी है, जिंदा हो गई है, मैं उस घर में नहीं रह सकती, स्लेंड्रिना मेरे को मार देगी। तो ग्रैंडपा उसे मना करता है। ग्रैंडपा कहता है कि हमारे पूर्वजों ने हमें पहले ही अलग अलग घर दिए थे, ग्रैनी तुम्हारा घर अलग है और मेरा घर अब अलग है, क्योंकि हम दोनों अब मर चुके हैं। फिर ग्रैनी बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है क्योंकि अब वो कहीं भी नहीं जा पाती। तो ग्रैनी ग्रैंडपा को बताती है कि मेरे घर से एक बंदा भाग चुका है जो कि डे फाइव में भागा था। फिर ग्रैंडपा सोचता है कि यार अबे मेरे घर में भी तो अभी अभी एक बंदा आया है, कहीं वो भी ना भाग जाए। तो इसीलिए ग्रैंडपा ग्रैनी को अपने घर में बुला लेता है। नहीं तो ग्रैंडपा बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि ग्रैनी उसके घर में आए, क्योंकि ग्रैंडपा के घर में भी कुछ अलग ही सीक्रेट्स हैं। स्लेंड्रिना का हस्बैंड है, स्लेंड्रिना का बच्चा है। अगर उनकी भी तुम्हें Story चाहिए बैक वाली, मतलब उनका फुल बैकग्राउंड जानना है तुम्हें, तो मेरे को कमेंट्स करके ज़रूर बताना, मैं तुम सब लोगों के लिए वो वीडियोज़ ज़रूर लाऊंगा। तो गाइस अभी टाइम आ गया है शाउट आउट देने का, और शाउट आउट जाता है आप सभी लोगों को जिन्होंने इतने बढ़िया बढ़िया कमेंट्स करे। गाइस मैं तो सच में दीवाना हो चुका हूँ तुम्हारे कमेंट्स का, इतने बढ़िया बढ़िया कमेंट्स करते हो आप सब लोग, दिल से thank you guys.
बहुत बहुत शुक्रिया कमेंट्स करने के लिए। और अगर आपको शाउट आउट चाहिए ऐसे ही मेरी वीडियो के अंदर, तो आपको सबसे पहले वीडियो को लाइक करना पड़ेगा, शेयर करना पड़ेगा, चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब जरूर करना पड़ेगा, साथ में बेल का आइकन भी दबाना पड़ेगा। और सबसे मेन बात, तुम्हें एक ऐसा कमेंट करना पड़ेगा जो कि शाउट आउट के लिए एकदम बेस्ट हो। जरूरी नहीं है कि यार तुम मेरी तारीफ करो, तुम कोई भी एक बेस्ट कमेंट करो, अच्छा कमेंट करो, कुछ भी करो, पर अच्छा होना चाहिए यार वो कमेंट जो शाउट आउट के लिए एकदम बेस्ट हो। तो डैम श्योर डूड, तुम्हें पक्का से शाउट आउट जरूर मिलेगा मेरी वीडियो के अंदर। तो गाइस ऐसे ही कमेंट्स करते रहो। देखो जो कमेंट करेगा उसको शाउट आउट जरूर मिलेगा, जो एकदम बढ़िया कमेंट करेगा। प्लीज़ ऐसा कमेंट मत करो कि यार मुझे शाउट आउट दे, मुझे शाउट आउट दे, ऐसे नहीं चलेगा ब्रो। तुम्हें एक कमेंट अच्छा सा करो यार, कोई बढ़िया सा, तो तुम्हें शाउट आउट जरूर मिलेगा। Again thank you guys comments करने के लिए, तुम लोग के कमेंट्स मेरे को बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। ओके गाइज, वीडियो को दोबारा शुरू करते हैं। तो गाइज यहाँ पे मैंने तुम लोग को Story बता दी है कि Granny Chapter 2 की Story है क्या, और अभी उसका स्लेंड्रिना का बच्चा है, मॉन्स्टर है, उसका हस्बैंड है। अगर तुम लोग को इनकी Story चाहिए और जो ग्रैनी ग्रैंडपा इनके पूर्वज थे, ग्रैंडपा की Story, अगर तुम्हें ये सब चाहिए तो मेरे को कमेंट्स करके बताओ, तो मैं तुम सब लोगों के लिए वीडियो पक्का लाऊंगा, बिल्कुल लाऊंगा गाइज। तो गाइज अगर वीडियो तुम्हें पसंद आई तो लाइक जरूर करना, शेयर करना, चैनल पर नया हो तो भाई सब्सक्राइब जरूर करना, साथ में बेल का आइकन दबा देना। और गाइस कमेंट्स करके जरूर बताना कि तुम लोग को वीडियो कैसी लगी। तो okay guys, thanks for watching, bye bye.